हाइब inomस्कार दोस्तों कैसे आप सभी असा करता हूं आप सब च्छे हुंगे तो आज आप के लिए लेड़े हैं है रोटविलर के बारे में थोड़ी जानकारी असलेगे तो लाइक जरूर करें है रोटविलर का नाम बहुत बदनाम है कि रोटविलर इसे है, रोटविलर भी वैसे है, रोटविलर भी वैसे ही सीखता है तो आप वीडियो में देख पा रहे होगे, यह अडल्ट डोग है, रोटविलर का अपने फारम के उपर है, यह खुद अपना स्टड है, इसका नाम है जोकर, ठीक है, तो ये देख पा रहोगे आप ये भी एक रोट विलर फिमेल है और इसका नाम रिया है ठीक है तो जो रोट विलर को बद नाम करते हैं जो इसके बारे में बोलते हैं ये तो बहुत खतरना कही है ये वो सब तो ऐसा कुछ नहीं है ठीक है तो जैसे हम अपने डोग को त्यार करते हैं वो वैसा ही behavior करता है ठीक है तो ये हमारे पास बच्पन से है तो इसकी activity देख वाओगे आप मतलब ये मेरे लड़के के साथ कैसे खेलती है और मतलब कितना प्यार से खेलती है तो इसको काटने का या दांत मारने का या कोई ऐसा रिजन आपको नहीं दिखाई देगा इसमें कि भाई इसने काट लिया इसको जितने मर्जी मर्जी मस्ती ये इसके साथ कर सकता है इनका relationship ऐसे जैसे बाई बैन का रिस्ता होता है ठीक है क्योंकि फिमेल तीन साल के करीब हो चुकी और यह हमारे पास बचपनशे है और यह है जी रोट विलर अपना चुक कर ठीक है इसका behavior भी आप देख पा रहे होगे एक बच्चे के जैसे रखता हूं मैं इसको बहुत ही चांदा और बहुत ही प्यारे है मेरे पास रोट विलर तो आगे देखते हैं अब सरारत आप देख पाओगे अभी प्यूमत करता है मुलब इसके मुझे आथ रख देता पूरा और इसको पकड़ पकड़ के भी खिचता है पूरी मस्ती करता है और मतलब रिया का एक बार यह तांस नहीं है कि इसको कभी दांग मार सके क्योंकि यह भी इसको बहुत ब्यार करती है अगर कोई आपका सवाल है रोट विलर के बारे में तो आप कोमेंट बोक्स में मैंसेज मुझे कर सकते हैं तो आपने सब देख लिए वारिया के साथ कैसे सरार्थ करता है और यह देखिए कितना प्यारा सीन है मतलब एमद इसको कहता है मैं तुझे थपड मार दूगा तो यह ऐसे हाथ रखेगी मना करेगी नहीं मुझे नहीं मारना है तो मतलब ऐसा रोट विलर को बदनाम करने वाले बहुत ऐसे ही बेवकूफ और यह देखिए यह एडल्ट रोट विलर है मेरा जोकर है जो एमद के साथ ऐसे बिलकुल बाई के जैसे रहता है ठीक है को यह अट्रैक नहीं करता कोई मतलब ऐसे इस परकार की एक्टिविटी आपको नहीं दीखाई देगी कि रोट विलर को मतलब हम खतरनाक कह पाएं नहीं रोट विलर बहुत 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 प्यारा डोग होता है औ और मैं सिर्फ रोट विलर की ही ब्रीडिंग करता हूं तो अगर ऐसे कोई बदनाम करता है ब्रीड के तो ऐसे मतलब किसी की बात ना सुने ठीक है जब आप इसको अगर एक बार रख लोगे तो आपका मन जिन्दगी भर ऐसा हो जाएगा मतलब दूसरे डोग को आप रखने होता है तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कर जरूर करें अगर आप चैनल पर पहले बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें ताकि अपने आड़े-आड़े वीडियो आप देख पाऊ थैंक्यू